नमस्कार, मैं शिवांगी, आप देख रहे हैं the bolti band. 69,000 शिक्षक भर्ती आंदोलन तो अभी भी चल रहा है। जैसा कि हमने कल आपको बताया था कि इन लोगों ने अधिकारियों से बात की थी और इन्हें 2 दिन का समय दिया गया था और कुछ लोगों ने यह भी बताया था कि थोड़ी थोड़ी उम्मीद की किरण भी अब नजर आने लगी है। तो आइए चलते हैं और इन अभ्यर्थियों से ही जानते हैं कि क्या अब तो एक दिन का समय भी बीत गया, तो क्या कोई उम्मीद नजर आ रही है कि इनकी मांगे अब जल्द से जल्द पूरी हो जाएंगी। तो सर, जैसे कि अभी 2 दिन का समय दिया गया था, जिसमें से एक दिन का समय तो काट लिया है आप लोगों ने, तो क्या लगता है कुछ उम्मीद नज़र आ रही है?
मैम, उम्मीद के सहारे तो पूरी दुनिया टिकी हुई है और उम्मीद यही है कि आज शासन स्तर पर इसके लिए फाइनल मीटिंग होने वाली है और हम यही आशा रखते हैं कि हमारे लिए आज शाम तक कुछ न कुछ निकल के आए। अगर ऐसा नहीं होता है तो हम लोग कल से स्वतंत्र होंगे कुछ भी कृत्य करने के लिए जो हमारे हित में होगा, और इसके लिए शासन प्रशासन हमें कितना भी बाध्य करे हम मानेंगे नहीं। और आज 24वां दिन है और हम लोग यही चाहते हैं कि शासन जो भी फैसला ले उचित फैसला ले और सारे प्रकरण जो 4 तारीख के जियो में छूट गए थे उस पर ध्यान दे और सारे लोग जो योग्य हैं, जो वैध हैं और जो प्रदेश की मेरिट में आ रहे हैं उनको नियुक्ति पत्र दिया जाए। अगर किसी के साथ मतलब 24-25 दिन का समय लेने के बाद भी अगर किसी के साथ अन्याय होगा तो मैम ये बहुत ही गलत किया जाएगा। तो हमारा हाथ जोड़ के निवेदन है शासन प्रशासन से कि जो भी निर्णय ले उचित निर्णय ले और हमारे भविष्य को ध्यान में रखते हुए निर्णय लें।
तो जैसे आपने बताया था कि जिस दिन आप लोगों ने शांतिपूर्वक कैंडल मार्च किया था, तो उस दिन भी प्रशासन थोड़ा आप लोगों को रोकने की कोशिश कर रही थी कि कल से आप लोग को बैठने भी नहीं दिया जाएगा। तो अगर जैसे कि सर ने बताया कि फाइनल मीटिंग आज है, अगर फाइनल मीटिंग में भगवान ना करे अगर आपके हक में फैसला नहीं आता है, तो तब अगर आप लोग आंदोलन को तेज़ करने की कोशिश करें और प्रशासन ने रोका, फिर आपका क्या एक्शन होगा?
वैसे तो मैम हमें भी पूरी उम्मीद है कि हमारे साथ कुछ भी अन्याय नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी इतना बड़ा तो ये अन्याय है ही है कि 24 दिन से आज हम बैठे हुए हैं, ना पैसा बचा है, ना शारीरिक मानसिक दोनों रूप से हम लोग परेशान हो रहे हैं। और 2-2 3-3 दुर्घटनाएं हमारे साथ हो गई, जैसे विमल के पिताजी अब नहीं रहे, दादी अम्मा आज अस्पताल में भर्ती हैं, और उसके बावजूद भी अगर हमारे पक्ष में नहीं आता है या आज तक जियो नहीं आता है, तो कल से या परसों से फिर हम कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र हैं। हम आमरण अनशन पर बैठेंगे, फिर शासन प्रशासन क्या मरे हुए को कितना वो मारेंगे। ठीक है, उन्हें जो करना है वो हमारे साथ कर सकते हैं, वो अपना कर्तव्य करेंगे, हम अपना कर्तव्य करेंगे, क्योंकि हम यहाँ अपना अधिकार मांग रहे हैं। अधिकार के लिए तो हमारे गीता में भी कहा गया है कि अपने अधिकार को हमें नहीं छोड़ना चाहिए।
अपना अधिकार पाने के लिए तो महाभारत जैसा युद्ध हो गया था, वहाँ पूरा पूरा वंश हो गया था, यहाँ तो हमें अपने आप को ही कुछ करना है। तो अगर हमें हमारा अधिकार नहीं मिलता तो फिर हम भूल जाएंगे कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। हमें केवल एक लक्ष्य रहेगा, हमारा अधिकार हमें मिलना चाहिए। और ये नियुक्ति पाना ये हमारा अधिकार है, क्योंकि उनकी योग्यता का जो मापदंड था उस पर हम खरे उतर रहे हैं, उनके मानकों को मैंने पूरा किया है और उनकी मेरिट में भी हम हैं और हमेशा हम सरकार के साथ रहे हैं।
मैम, उम्मीद पे हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं और आशा करते हैं कि चूँकि हम लोग एक इतनी परीक्षाएं पास करके, इतने सारे मेहनत करके यहाँ तक पहुँचे हैं, तो एक छोटी सी त्रुटि के लिए ये सरकार मानवीय गुणों, मानवीय आधार पे हम लोगों की गलती को माफ़ करते हुए, हमारा संशोधन करते हुए, पूरी लिस्ट में हमारा नाम देखते हुए, हमारे मूल डॉक्यूमेंट को चेक करते हुए, अगर हम यहाँ पे चयनित हैं तो हमको ज़रूर न्याय मिलेगा और हमको जो है अध्यापक पद का नियुक्ति पत्र ज़रूर मिलेगा। ये हम भरोसा रखते हैं। ये एक न्यायप्रिय सरकार है और इसमें किसी भी योग्य अभ्यर्थी को निराश नहीं किया जाएगा, ऐसा हमें उम्मीद है। और इसी उम्मीद के आधार पे हम लोग लगातार यहाँ पे धरने पे बैठे हुए हैं और लगातार ऐसे बैठे रहेंगे जब तक कि हमको न्याय।
मेरा नाम अशोक कुमार है, मैं अलीगढ़ ज़िले से आया हूँ। हम वे छात्र हैं जो 67,867 में चयनित हैं। हम पीड़ित लोग हैं, हमारा चयन सूची में नाम है। और मेरा तो अजीब ही काम हुआ है कि मैं पहले गवर्नमेंट जॉब करता था। मेरे साथ क्या हुआ कि मैंने कार्य मुक्ति पत्र देकर मैंने जॉइनिंग भी ले ली वहाँ पर और एक जॉइनिंग लेटर भी मिल गया था। और मैं वहाँ पर जा रहा हूँ दूसरी जॉइनिंग करने के लिए, वो बोल रहे हैं यहाँ तुमने कार्य मुक्ति पत्र दे दिया है, अब क्यों जॉइनिंग कर रहे हो यहाँ पर। मैं मोदी से यही गुजारिश करना चाहूँगा कि हमारे जो पीड़ित लोग हैं उनको जो मूल अभिलेखों से जो सूची में नंबर आ रहा है उनका चयन किया जाए।
क्या लगता है आपको जो आज फाइनल मीटिंग होने वाली है उसमें आपके हक में कोई फैसला आएगा?
उम्मीद तो यही की जा रही है मैडम, क्योंकि हमें आश्वासन दिया गया था 2 दिन पहले कि आपका काम चल रहा है। हम लोग यहाँ पे 69,000 शिक्षक पीड़ित संशोधन पीड़ित अभ्यर्थी हैं और मतलब आज 24वां दिन है हम लोगों को। आप देख रहे हैं कि यहाँ जब 24 दिन से रहते रहते यहाँ सारा पैसा भी खर्च हो गया है और मानसिक स्थिति भी खराब तो चली जा रही है, शारीरिक स्थिति तो आप देख ही रहे हैं। यहाँ पे <clears throat> हम लोग रैन बसेरे में रहते थे, रैन बसेरे वालों ने मना कर दिया है कि अब आप यहाँ इतने दिनों से नहीं रह सकते हैं। लगातार इनके पास जब जाते थे तो सिर्फ और सिर्फ ये डाटा खेल खेलते थे कि डाटा मंगाया जा रहा है, डाटा मंगाया जा रहा है। जब 17 तारीख को लास्ट इन्होंने प्रेस नोट जारी किया था, उन्होंने किया था कि 21 तारीख की शाम 5 बजे तक डेडलाइन दी हुई थी डाटा मंगाने की, तो इनके पास डाटा आ चुका था। <clears throat> उन्होंने मुताबिक बताया गया था कि 700-800 लोगों का डाटा आ चुका है। अब 800 लोगों के डाटा पे ये काम कर रहे हैं और आज 21 तारीख से इतने दिन हो गए और अभी तक कुछ भी लिखित में आदेश नहीं आया है। जब हम पुनः इनसे मिलने के लिए गए तो उससे पहले 2 दिन पहले इन्होंने प्रेस नोट एक और जारी कर दिया था कि इस फॉर्मेट में डाटा आया है। हमें थोड़ी सी और टेंशन हुई तो हम फिर दोबारा से मिलने गए तो सिर्फ इन्होंने यही बताया कि आपका काम चल रहा है, लेकिन हमें कोई सिर्फ और सिर्फ ये आश्वासन देते रहे हैं।
इन्होंने लास्ट आश्वासन दिया, हम लोग आमरण अनशन के लिए तैयार हो गए थे, क्योंकि वो सुना है ना आपने कि इंसान मरता है तो क्या नहीं करता। जब हमारे लास्ट उम्मीद थी वो करने के लिए जब तैयार हो गए थे, तो जब इन्होंने लास्ट टाइम ये बोला कि आप तीन दिन में आपका शासन आदेश लागू हो जाएगा, हम 3 दिन का इंतजार कर लेते हैं, आज हमारे 3 दिन खत्म हो जाएंगे। अगर आज तक हमारे लिखित में आदेश नहीं आता है तो कल से अपना आमरण अनशन में बैठ जाएंगे और हम जब तक बैठे रहेंगे तब तक हमारे शरीर में या तो हमारी जान रहेगी या फिर मतलब कि हमारे लिखित में जीव पारित नहीं हो जाता है।
ये प्रशासन शासन हम लोग को सिर्फ बार बार आश्वासन दे रहा है, फिर भी हम लोग इनके आश्वासन पूर्ण विश्वास कर रहे हैं। अगर कल भी हमें एक नया आश्वासन मिलेगा तो हम लोग सामूहिक रूप से आमरण अनशन करेंगे। उसके बाद शासन प्रशासन हम लोग के ऊपर कुछ भी कार्रवाई करे फिर भी हम नहीं हटेंगे। हो सकता है हम लोग के ऊपर लाठी चार्ज हो, पानी बौछार हो, और भी इनके साथ जितने सिस्टम हम लोग के ऊपर आजमाएंगे, फिर भी हम लोग जब तक जिंदा रहेंगे यहीं पर रहेंगे। अगर मरेंगे तो यही मरेंगे, या तो फिर हम संशोधन का जियो लेके जाएंगे। अगर हम लोग वैलिड है तो हमें इंसाफ चाहिए, अनवैलिड हमें जेल भेज दे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। एक मांग है कि जितने भी त्रुटि हुई है मानवीय भूल से हुई है, हम लोग जानबूझ के नहीं किए हैं। हम लोग के एन के पर कोई साजिश नहीं की है कि हम लोग साजिश के तहत हमें नियुक्ति चाहिए, क्योंकि हमारा मूल अभिलेख है, हमारे मूल अभिलेख से देखा जाए, मिलान किया जाए। अगर हम लोग इंसाफ के योग्य हैं तो हमें इंसाफ दिया जाए। हम लोग कोई चोर नहीं है, कोई बदमाश नहीं है, हम लोग एक शिक्षक के पद पे जाने वाले हैं। हम लोग जानते हैं शिक्षक गरिमा क्या होती है, कि शिक्षक राष्ट्र निर्माण होता है। हम लोग IAS PCS सब कुछ बनाते हैं, कोई शिक्षक बनाता है ना ही कोई और बनाता है। अगर हम लोग इंसाफ चाहते तो इंसाफ लेंगे, चाहे रोक के, चाहे मर के, चाहे जैसे।
यहाँ पे 24 दिन से बैठे हुए हैं और सिर्फ आश्वासन ही मिला है। ये 24 दिन की मात्र बात नहीं है। हम लोगों ने जब से फॉर्म भरा था, जब पता चला कि गलती हुई है, तभी से हम लोगों ने इसके लिए प्रयास करना शुरू कर दिया था। हमारा पहला प्रयास 3 मार्च 2020 को ही हुआ था, तब भर्ती गतिमान भी नहीं थी। इससे ये पता चलता है कि हम लोगों ने किसी लाभ के लिए ऐसा नहीं किया था कि हम ज़्यादा भर देंगे तो और मुझे लाभ मिलेगा, क्योंकि तब तो भर्ती का पता भी नहीं था, तब भर्ती सुप्रीम कोर्ट में थी। इसलिए मैम हम लोगों ने उस दौरान ही अपने इलाहाबाद के परिषद पे अपना प्रत्यावेदन दिया था या CRT पे दिया था, जिसकी रिसीविंग हमारे पास है। और उसके बाद वहाँ के पूरे अधिक DM और सचिव, उप सचिव, संयुक्त सचिव सबको अपना प्रत्यावेदन दिया था। एक दो बार धरना भी दिए थे। उन लोगों ने आश्वासन दिया कि ठीक है, आपके मूल दस्तावेज़ को देखते हुए आपकी समस्या का निराकरण किया जाएगा, लेकिन तब से आज तक आश्वासन ही मिला है। इसलिए हम लोगों को यह कदम उठाना पड़ा कि हम 24 दिन से यहाँ बैठे हुए हैं और हट नहीं रहे हैं। और अब हम लोगों के पास कोई विकल्प नहीं बचा है, इसलिए हम कल से अपना एक मतलब वैसे भी मैम हम लोग भूखे भूखे प्यासे यहाँ पड़े हुए हैं। कल से हम लोग सोच रहे हैं मैम कि भूख हड़ताल करें, क्योंकि मैम अब हम लोगों के पास कोई विकल्प नहीं बचा है। और मैम हम लोग ज़िंदगी की आधी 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 उम्र सिर्फ पढ़ाई में बिता देते हैं और इस दौरान पता नहीं कितने बच्चों के खेत ज़मीन सब कुछ बिक जाता है पढ़ाने में, बच्चों के अच्छी शिक्षा देने में। हम 30-32 साल तक सिर्फ एग्ज़ाम देते हैं, ना त्यौहार मना पाते हैं, ना होली दीपावली कुछ नहीं मना पाते हैं। अब की बार रक्षाबंधन का त्यौहार था, उसके 2-3 दिन बाद PCS mains का एग्ज़ाम था, वो हम लोगों ने त्यौहार में अपने बहनों के पास जाके नहीं मिल पाए। हम लोगों ने तैयारी जारी की, ऐसे पता नहीं कितने एग्ज़ाम तैयारी की, इस उम्मीद से किसका अच्छा परिणाम आएगा। इसी में भी वैसे हम 69,000 में भी महीने भर हम लोगों ने जी जान से पढ़ाई की थी, लेकिन एक छोटी सी गलती हम लोगों को भविष्य दाँव पे लगा दी है।
तो जैसे 2020 खत्म होने में मुश्किल से एक दिन बचा हुआ है, तो क्या लगता है आपको कि नया साल शुरू होने से पहले आप लोगों के साथ कुछ अच्छा होगा?
हम लोगों के लिए तो 7 दिसंबर से जब से हम लोग बैठे हैं इसी उम्मीद में बैठे हैं कि हम लोग का जिस दिन नियुक्ति पत्र मिल जाएगा, जिस दिन हमारे लिए शासनादेश आ जाएगा, वही हमारे लिए नया साल होगा। पर निरंतर 24 दिन हो गए, आज तक सरकार हमारी आवाज़ अभी तक नहीं सुन पाई और सुन भी पाई तो बहुत धीरे धीरे वो काम कर रही है। हम उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द काम करके और हमारे लिए एक शासनादेश आ जाए। न्याय करेगी, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि देर कर दे न्याय करने में, क्योंकि देर से मिला न्याय भी अन्याय ही होता है। हम सरकार से गुहार लगाते हैं कि जल्द से जल्द वो हमारी आवाज़ सुन के और हमको न्याय दे, हमारे लिए शासनादेश लाए, ताकि हम भी घर पर जाके यहाँ पे हम पहले तो नया साल मनाएंगे। जिस दिन हमारे लिए शासनादेश आएगा उस दिन हम यहाँ पे नया साल मनाएंगे, फिर हमारे घरों के बीच घर पे जाके हम अपने परिवार के बीच में नया साल मनाएंगे। हमारे परिवार वाले भी बहुत उम्मीद के साथ हम लोग का इंतज़ार कर रहे हैं, कब हमारा लड़का आएगा, कब हमारी लड़की आएगी, कब वहाँ से उसको नौकरी का उम्मीद आएगा और हमारे परिवार के एक नई झलक निकलेगी। क्योंकि अगर परिवार के किसी भी सदस्य को नौकरी मिलती है तो परिवार में एक अलग चमक होती है, अलग खुशी होती है। एक माँ बाप का यही सपना होता है कि उसका लड़का नौकरी पा जाए बस। और नौकरी हम लोग एक लास्ट स्टेज पर खड़े हुए हैं, ऐसा नहीं कि हम लोग नौकरी पाए नहीं है, उसके पात्र नहीं है। हम लोग पूरी तरह से मेरिट में आए हुए हैं। यहाँ पे जितने कैंडिडेट सब मेरिटोरियस कैंडिडेट हैं, इनके सबके माता पिता को पता है कि हाँ इनको नौकरी मिलनी ही मिलनी है, पर वो ना तो सही से खाना खा पा रहे हैं, ना सही से सो पा रहे हैं, क्योंकि उनको एक अलग टेंशन है। कोई कुछ लोग डिप्रेशन में चले गए। हमारी दादी अम्मा थी, पिछले 23 दिनों से वो निरंतर बैठी हुई थी, पर वहाँ यहाँ पे बैठे बैठे उनकी तबीयत ख़राब हो गई, ठंड लग गई है, वो हॉस्पिटल में है। और हम लोग यही उनको आश्वासन दे रहे हैं कि दादी अम्मा वहाँ से बात हो रही है अधिकारियों से, वो कह रहे हैं कि आज नहीं तो कल आपके लिए शासनादेश आ जाएगा। वो वहाँ पे दवा कराने को तैयार नहीं थी, कहते थे नहीं हम वहीं पर चलेंगे, वहीं मेरी दवा हो। लेकिन फिर हम लोगों ने बहुत समझाया, उनकी पोती ने समझाया कि नहीं दादी आप यहीं पर रुकिए, हमारे लिए सब अच्छा होगा, भगवान से विनती करिए। हम भगवान से विनती करते हैं, हमारे भगवान तो योगी जी ही हैं, हम उनसे विनती करते हैं कि वो जल्द से जल्द हमारे लिए एक अच्छा कदम उठाएं और एक अच्छा शासनादेश लाएं, जिससे जितने भी लोग यहाँ पे बैठे हैं, जितने भी तरह के संशोधन हैं, सारे संशोधन हो जाए। यहाँ पे जितने लोग बैठे हैं या जितने भी मेरिटोरियस कैंडिडेट हैं, कोई भी ऐसा ना रह जाए जो योग्यता रखते हुए भी नौकरी से वंचित हो जाए। हम सबकी यही पुकार है कि अगर हम योग्य हैं, अगर हम मेरिट में आते हैं, अगर हम चयन सूची में उनके आते हैं, उनको लगता है कि हमारी योग्यता अच्छी है, अगर वो स्टार्टिंग से कहते आते थे कि हम योग्यता के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते हैं, तो अगर यहाँ पे योग्य लड़के बैठे हुए हैं तो इन सभी को नौकरी मिले। और अगर इनकी एक छोटी सी गलतियों की वजह से अगर ये नौकरी से बाहर होते हैं तो हमें लगता है इससे भी ज़्यादा काला दिन कोई होगा, इनके माता पिता के लिए इससे भी ज़्यादा कोई बुरा दिन होगा। मेरी बस यही प्रार्थना है कि जल्द से जल्द हमारे सभी मूल अभिलेख, जो हमारे मूल अभिलेख हैं, उनको देखते हुए चयन सूची में अगर हम जगह बना रहे हैं सही से, तो हमको नियुक्ति पत्र दिया जाए। बस जिस दिन नियुक्ति पत्र मिल जाएगा हमारे लिए वही नया साल होगा, नहीं तो अगर नियुक्ति पत्र नहीं मिलता है तो 2021 आ जाएगा, फिर भी हमारे लिए नया साल नहीं होगा। उसके बाद होली आएगी, हम होली भी अच्छे से मनाएंगे, दिवाली भी अच्छे से मनाएंगे। बस भगवान से और भगवान योगी जी से हम प्रार्थना करते हैं कि जल्द से जल्द हमारे लिए नियुक्ति पत्र का एक शासनादेश जारी कर दें कि हमको मूल अभिलेख को देखते हुए हमारा नियुक्ति पत्र किया जाए।
तो देखा आपने, इन लोग का कहना यही है कि उम्मीद पे तो दुनिया कायम है और हम भी सरकार से यही उम्मीद कर रहे हैं कि हमारे नियुक्ति पत्र को जल्द से जल्द हमें सौंप दिया जाए। इस खबर पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। कैमरा पर्सन राजेश गौतम के साथ मैं शिवांगी, the bolti band.